जय श्री राम मित्रों, आज बात करेंगे मिथुन राशि के अक्षर और राशि के गुणधर्म की। आइए प्रारंभ करते हैं। पुरानी मान्यताओं के अनुसार व्यक्ति के जन्म के समय चंद्रमा जिस राशि में होता है, उसी राशि के अनुसार नाम का पहला अक्षर निर्धारित किया जाता है। चंद्र की स्थिति के अनुसार ही हमारी नाम राशि मानी जाती है। सभी बारह राशियों के लिए अलग-अलग अक्षर बताए गए हैं। नाम के पहले अक्षर से राशि मालूम होती है और उस राशि के अनुसार व्यक्ति के स्वभाव और भविष्य से जुड़ी कई जानकारी प्राप्त की जा सकती है। मिथुन राशि के अक्षर क, की, कु, घ, छ, के, को, ह। राशि स्वरूप स्त्री-पुरुष आलिंगनबद्ध। राशि स्वामी- बुध। मिथुन राशि का गुणधर्म। एक, यह राशि चक की तीसरी राशि है। राशि का प्रतीक युवा दंपति है। यह द्विस्वभाव वाली राशि है। दो, मृगसिरा नक्षत्र के तीसरे चरण के मालिक मंगल-शुक हैं। मंगल शक्ति और शुक माया है। तीन, जातक के अंदर माया के प्रति भावना पाई जाती है। जातक जीवनसाथी के प्रति हमेशा शक्ति बनकर प्रस्तुत होता है। साथ ही घरेलू कारणों के चलते कई बार आपस में तनाव रहता है। चार, मंगल और शुक की युति के कारण जातक में स्त्री रोगों को परखने की अद्भुत क्षमता होती है। पांच, जातक वाहनों की अच्छी जानकारी रखता है। नए नए वाहनों और सुख के साधनों के प्रति अत्यधिक आकर्षण होता है। इनका घरेलू साज सज्जा के प्रति अधिक झुकाव होता है। छह, मंगल के कारण जातक वचनों का पक्का बन जाता है। सात, गुरु आसमान का राजा है तो राहु गुरु का शिष्य, दोनों मिलकर जातक में ईश्वरीय ताकतों को बढ़ाते हैं। आठ, इस राशि के लोगों में ब्रह्मांड के बारे में पता करने की योग्यता जन्मजात होती है। वह वायुयान और सैटेलाइट के बारे में ज्ञान बढ़ाता है। नौ, राहुशनि के साथ मिलने से जातक के अंदर शिक्षा और शक्ति उत्पादित होती है। जातक का कार्य शिक्षा स्थानों में या बिजली, पेट्रोल या वाहन वाले कामों की ओर होता है। दस, जातक एक दायरे में रहकर ही कार्य कर पाता है और पूरा जीवन कार्याय प्रांत फलदायक रहता है।
जातक के अंदर एक मर्यादा होती है जो उसे धर्म में लीन करती है और जातक सामाजिक और धार्मिक कार्यों में अपने को रत रखता है। ग्यारह गुरु जो ज्ञान का मालिक है, उसे मंगल का साथ मिलने पर उच्च पदासीन करने के लिए और रक्षा आदि विभागों की ओर ले जाता है। बारह जातक अपने ही विचारों, अपने ही कारणों से उलझता है। मिथुन राशि पश्चिम दिशा की द्योतक है, जो चंद्रमा की निर्णय समय में जन्म लेते हैं, वे मिथुन राशि के कहे जाते हैं। तेरह बुध की धातु पारा है और इसका स्वभाव जरा सी गर्मी सर्दी में ऊपर नीचे होने वाला है। जातकों में दूसरे की मन की बातें पढ़े, दूरदृष्टि, बहुमुखी प्रतिभा, अधिक चतुराई से कार्य करने की क्षमता होती है। चौदह जातक को बुद्धि वाले कामों में ही सफलता मिलती है। अपने आप पैदा होने वाली मति और वाणी की चतुरता से इस राशि के लोग कुशल कूटनीतिज्ञ और राजनीतिज्ञ भी बन जाते हैं। पंद्रह हर कार्य में जिज्ञासा और खोजी दिमाग होने के कारण इस राशि के लोग अन्वेषण में भी सफल।